नमस्कार दोस्तों, Technicalmasti चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं लेके आया हूं Oppo A series का Latest smartphone जिसका नाम है Oppo A38। तो इसकी करेंगे Unboxing, नजर डालेंगे basic features, look, design, camera पर। साथ ही साथ इससे हम वीडियो शूट करके देखेंगे इसकी वीडियो क्वालिटी कैसे निकल के आती है, फ्रंट कैमरा से भी, रियर कैमरा से भी। तो फ्रेंड सबसे पहले तो इस स्मार्टफोन का प्राइस जान लेते हैं। बॉक्स पर तो आपको सोलह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये प्राइस लिखी हुई दिखेगी दोस्तों, लेकिन ये आपको ऑनलाइन स्टोर पर फ्लिपकार्ट हो चाहे अमेजन हो तेरह हजार रुपये का मिल जाएगा दोस्तों। ऑफलाइन स्टोर पर हो सकता है आपको थोड़ा बहुत सस्ता भी मिल जाए। चार जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी का इंटरनल स्टोरेज आपको इसमें दिया गया है। बॉक्स पैकिंग देखें तो व्हाइट कलर का ये बॉक्स है जिस पर मोबाइल का डिजाइन तो कहीं नहीं दिया गया है। मॉडल नेम यहाँ पर ब्लैक फॉन्ट में मेंशन किया गया है। बैक साइड में भी ज्यादा कोई डिटेल्स मेंशन नहीं की है, लेकिन कॉर्नर में देखें तो यहाँ पर कुछ डिटेल्स आपको दिख जाएंगी, जैसे कि आपको इसमें 33 वॉट का Supervooc charger, 50 मेगापिक्सल का एआई कैमरा, 90 हर्ट्ज की Sunlight Display. सनलाइट में भी देखेंगे इसकी डिस्प्ले कैसी दिखती है। Four G B RAM plus four G B extended RAM मिल जाती है आपको इसमें। तो चलिए दोस्तों अब हम इस बॉक्स को फटाफट से Unboxing करना शुरू करते हैं। इसके बाहर का रैपर तो हम रिमूव कर लेते हैं और अब धीरे धीरे बॉक्स को ओपन करना शुरू करते हैं। तो जैसे ही हमारा बॉक्स ओपन होता है दोस्तों, तो सबसे ऊपर एक मिनी बॉक्स हमें नजर आता है जिस पर Oppo की ब्रांडिंग की गई है। अंदर देखें तो सिम इजेक्टर पिन और quick start guide, user manual, warranty card यहां पर दिया गया है। इसके बाद आपको बॉक्स में रखा हुआ मिलेगा स्मार्टफोन। इसे फिलहाल रखते हैं साइड में और अंदर देखें तो यहां पर एक बहुत ही बड़े साइज का हैवी चार्जर अडेप्टर दिया गया है दोस्तों, और ये 33 वॉट का Supervooc charger. कंपनी ने दावा किया है कि ये 50% मोबाइल को चार्ज कर लेगा मात्र आधे घंटे में। इसके बाद आपको व्हाइट कलर की एक type C USB cable box में नजर आएगी। और हम आते हैं डायरेक्ट स्मार्टफोन पर, रैपर से इसे करते हैं आजाद और ये निकल के आ गया जी हमारा स्मार्टफोन। इसका फ्रंट लुक देखिए दोस्तों, निराश कर दिया इसने। यहाँ पर ड्रॉप नॉच डिस्प्ले दी है, पंच होल डिस्प्ले आजकल सभी को पसंद आती है। हालांकि प्री अप्लाइड स्क्रैच गार्ड आपको इस पर मिल रहा है। इन एंड फील स्मार्टफोन हाथ में काफी कंफर्टेबल लग रहा है, काफी अच्छे से आप इसे हाथ में कैरी कर सकते हैं। काफी लाइट वेट और स्लिम स्मार्टफोन है। चलिए इसे बूट पे लगाते हैं और इसका बैक पैनल पे नजर डालते हैं। बिल्कुल फ्लैट प्लास्टिक बॉडी आपको इसके बैक पैनल में मिलती है दोस्तों। काफी कमाल का यूनिक सा डिजाइन और लाइट के रिफ्लेक्शन में कलर चेंज हो रहे हैं। आउटडोर में देखें तो क्या कमाल का लुक आ रहा है दोस्तों। आप यहाँ पर देखिए बहुत ही बढ़िया लग रहा है इसका बैक पैनल और नीचे Oppo की ब्रांडिंग की गई है। कैमरा मॉड्यूल भी थोड़ा अलग टाइप का बनाया गया है। दो बड़े-बड़े साइज के लेंस यहाँ पर नजर आ रहे हैं और एलईडी फ्लैश लाइट दूसरे लेंस के अंदर ही फिट किया गया है। तो मेन कैमरा है 50 मेगापिक्सल।
का, दूसरा 2 मेगापिक्सल का माइक्रो सेंसर कैमरा दिया गया है विद एलईडी फ्लैश लाइट। और फ्रंट में ड्रॉप नॉच के अंदर मात्र 5 मेगापिक्सल का ही सेल्फी कैमरा आपको मिलता है। कॉर्नर इसके राउंडेड है और यहाँ आते ही बिल्कुल फ्लैट राइट साइड में पावर ऑन की, जस्ट ऊपर volume rockers, fingerprint sensor power on की पर अटैच मिलता है। ऊपर की साइड कुछ नहीं, ना ही आपको इसमें डुअल स्पीकर मिलते हैं, ना ही नॉइस कैंसिलेशन के लिए सेकेंडरी माइक दिया गया है। लेफ्ट साइड में मिलेगी सिम ट्रे और ओपन करके देखें तो आपको ट्रिपल कार्ड स्लॉट मिल जाते हैं, दो सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड, तीनों एक साथ इस फोन पर आप यूज कर सकते हैं। मोबाइल के बॉटम में 3.5 mm का audio jack, primary mic, charging jack और स्पीकर ग्रिल दिया गया है। हमारा ये स्मार्टफोन है splash proof plus dust proof, तो हल्का फुल्का पानी मोबाइल का कुछ भी नहीं बिगाड़ने वाला। बाकी दोस्तों यहाँ पर हमारा स्मार्टफोन हो गया है बूट और आगे बढ़ते हैं और इसकी जो ब्राइटनेस है इसे भी 100% कर लेते हैं ताकि डिस्प्ले और अच्छे से बेटर तरीके से हमें नजर आ जाए। तो काफ़ी कलरफुल और ब्राइट डिस्प्ले आपको इसमें मिल जाती है। 720 निट्स की ब्राइटनेस आपको इसकी डिस्प्ले में मिल जाती है। आउटडोर में आप इजीली यूज कर पाओगे दोस्तों। और सनलाइट देखिए दोस्तों, सनलाइट में है अभी डिस्प्ले और डिस्प्ले में आपको फिर भी सारे के सारे फॉन्ट जो हैं और सारे के सारे आइकन अच्छे से नजर आ रहे हैं, तो आप कड़ी धूप में भी फोन का इजीली उपयोग कर सकते हो। मोबाइल के जो एज और बेजल्स हैं, कॉर्नर ऊपर से पतले, नीचे चिन्ह थोड़ी सी ज्यादा मिलती है। स्क्रॉल अप करने पर आपको सारे के सारे एप्लीकेशन नजर आएंगे। प्री इंस्टॉल एप्लीकेशन भर भर के दिए गए हैं, इनको आप अनइंस्टॉल भी कर सकते हैं। इसमें आपको मिल जाता है 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट। आप अपनी पसंद के अनुसार ऑटो पे रहने दे सकते हैं या फिर 60 हर्ट्ज, 90 हर्ट्ज। बैटरी लंबी चलानी हो 60 हर्ट्ज पर कीजिए। बाकी दोस्तों आपको स्क्रीन टू बॉडी रेशो मिलेगा इसमें 89.80% का। अब दोस्तों इसके डिस्प्ले का साइज भी जान लेते हैं तो 6.56 इंच की आपको इसमें H D plus I P S L C D दी गई है दोस्तों। फुल एच डी प्लस डिस्प्ले नहीं मिलती है। एस्पेक्ट रेशो है twenty two nine, screen resolution seven twenty into sixteen hundred twelve pixel और पिक्सल डेंसिटी 269 पीपीआई की आपको इसमें मिलती है। 163.1 मिलीमीटर की इसकी हाइट है, 75 मिलीमीटर इसकी विड्थ है और 8.1 mm की थिकनेस आपको मिलती है दोस्तों। तो काफी स्लिम स्मार्टफोन है और 190 ग्राम का है ये स्मार्टफोन, जिसके अंदर 5000 mAh की बैटरी लगी हुई है। और अब दोस्तों इसकी सेटिंग को हम ओपन करेंगे। सेटिंग का जो इंटरफेस है वो कुछ ऐसा आपको नजर आएगा, जहां सारे ऑप्शन आपको दिए गए हैं। हम चलते हैं डायरेक्ट नीचे और यहां पर अबाउट फोन सेक्शन दिख गया है। कलर ओएस 13.1 का आपको इसमें मिलता है। डिवाइस नेम मेंशन है। स्टोरेज मीटर के अंदर आपको स्टोरेज से रिलेटेड सारे के सारे इन्फॉर्मेशन मिल जाती है कि आपका स्टोरेज कहां कहां यूज हो रखा है। मॉडल नेम, प्रोसेसर की बात की जाए तो इसमें आपको मिलेगा 2 गीगाहर्ट्ज का ऑक्टा कोर प्रोसेसर और चिपसेट मीडियाटेक हीलियो जी एटी वैसे दोस्तों देखा जाए तो आज के टाइम में तो साढ़े सात हज़ार रुपये की रेंज के स्मार्टफोन में भी MediaTek Helio G eighty five का चिपसेट मिल जाता है। तो Oppo को यहाँ पर कुछ ध्यान देना चाहिए अपने प्रोसेसर पर, ये नहीं कि तेरह हज़ार रुपये का स्मार्टफोन लॉन्च कर दिया और आधे रेंज में मिल रहा है जो प्रोसेसर उसको यहाँ पर डाल दिया है। वैसे दोस्तों Oppo के स्मार्टफोन चलते बहुत लंबा है और चाहे प्रोसेसर कोई भी हो, लैग इशू इनमें नहीं आता है। तो आपको यहाँ मिलेगा 12 एन एम का फैब्रिकेशन, माली जी फिफ्टी टू के ग्राफिक। इसके अलावा रैम मैनेजमेंट को देखें तो four G B RAM plus four G B virtual RAM, आप चाहो तो रैम को सीधा दुगना कर सकते हो रैम एक्सपेंशन को ऑन करके। और कैमरा डिटेल्स मेंशन है, एंड्रॉयड थर्टीन के साथ आता है ये smartphone. RAM type L P D D R four X और storage type E M M C five point one का दिया गया है। एक्सपेंडेबल मेमोरी आप चाहो तो वन टेराबाइट तक बढ़ा सकते हैं। अब एक छोटी सी नज़र इसके कैमरा पर डालते हैं तो कैमरा में जो भी परमिशन मांगे अलाउ कर दीजिए ताकि हमारा कैमरा अच्छे से वर्क करे। तो दोस्तों यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट है और ऑब्जेक्ट पर देखिए दोस्तों कलर्स काफ़ी अच्छे आपको देखने को मिल जाते हैं। तो कैमरा Oppo के वैसे बढ़िया रहते हैं और इस प्राइस रेंज के अंदर 50 मेगापिक्सल का जो कैमरा है वो काफ़ी कलरफुल आपको मिल जाता है। लेकिन यहाँ पर स्क्रीन पर आपको नॉर्मल दिख रहा होगा, अभी इससे वीडियो शूट करके देखेंगे देखेंगे कैसा आउटपुट निकल के आता है और साउंड क्वालिटी कैसी निकल के आती है। बाकी दोस्तों आपको इसमें पोर्ट्रेट वीडियो नाइट मोड मिल जाता है। और यहाँ पर एक और निराश करने वाली बात है कि स्लो मोशन में वीडियो शूट करने का शौक रखते हो तो वो भी यहाँ पर नहीं दिया गया है, टाइम लैप्स दिया गया है, इसका साथ ही स्लो मोशन भी दे देना चाहिए था। बाकी प्रो पैनोरमा मोड स्टिकर आप यूज़ कर सकते हैं। और दोस्तों इसमें वीडियो आप शूट कर पाओगे ओनली टेन एटी पी में थर्टी एफ पी एस पर। फुल एच डी में तो वीडियो शूट कर पाओगे लेकिन इसमें सिक्सटी एफ पी एस का कोई सपोर्ट आपको नहीं दिया गया है, चाहे वो फ्रंट कैमरा हो चाहे रियर कैमरा हो। आप दोस्तों यहाँ पर आप वीडियो क्वालिटी को नोटिस कीजिए। अभी मैं इसके रियर कैमरा से वीडियो को शूट कर रहा हूँ टेन एटी पी में थर्टी एफ पी एस पर, इससे ज़्यादा का ऑप्शन नहीं मिलता है। तो यहाँ पर आप वीडियो क्लैरिटी को नोटिस कर सकते हो, कैसे इसके कलर्स आ रहे हैं वीडियो में, क्लैरिटी कितनी अच्छी आ रही है ये यहाँ पर आप नोटिस कीजिए। और साथ ही साथ इसकी साउंड क्वालिटी को भी नोटिस कीजिए। अगर आप ब्लॉग शूट करने के लिए मोबाइल परचेज करते हो तो साउंड क्वालिटी कैसी आ रही है, विदाउट माइक यूज़ कर रहा हूँ दोस्तों, तो ये फ़ोन का ही माइक है, तो आप यहाँ पर साउंड को भी नोटिस कीजिए। बाकी दोस्तों यहाँ पर अगर मैं बाहर की तरफ चलता हूँ तो बाहर की तरफ क्लैरिटी आपको दिखाता हूँ। ओम जी कैसे हो?
बेरोजगारी।
बेरोजगार?
बेरोजगार बंदे के भाई उत्तराखंड बेरोजगार।
तो फाइव एक्स तक जूम कर सकते हैं इस पर।
ये ये मसला वाला।
और ये है इसका फ्रंट सेल्फी कैमरा। अभी मैं बाहर की साइड हूँ और अंदर जाके देखते हैं कैसी क्लैरिटी आती है। तो ये मैं अंदर आ गया और देख सकते हैं यहाँ पर कुछ ऐसी क्लैरिटी आपको वीडियो क्वालिटी में देखने को मिलेगी।
तो फ्रेंड्स, ये था Oppo A series का Latest smartphone Oppo A38, जो कि आपको तेरह हज़ार रुपये का मिलता है। आपने यहाँ पर वीडियो क्लैरिटी को नोटिस कर लिया होगा कैसी है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। लेकिन अब बात आती है ये स्मार्टफोन परचेज करने लायक है या नहीं है दोस्तों। तो दोस्तों साफ साफ नज़रों से देखें तो ये एक ओवर प्राइस्ड स्मार्टफोन है। ये आप भी महसूस कर रहे होंगे दोस्तों, क्योंकि ऑफलाइन स्टोर पर ये स्मार्टफोन ज़्यादा बिकते हैं। हालांकि ऑनलाइन स्टोर पर भी आपको ये स्मार्टफोन मिल रहा है, लेकिन ऑफलाइन स्टोर पर जो परचेज करते हैं वो इतना रिसर्च नहीं कर पाते दोस्तों, जिससे उनको ये स्मार्टफोन काफ़ी ज़्यादा महंगा पड़ जाता है। तो आज की डेट में तो दस हज़ार रुपये के अंदर छः जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी का इंटरनल स्टोरेज तक स्मार्टफोन में मिल रहा है। हालांकि ये Oppo ब्रांड है दोस्तों, लंबे टाइम तक इसके स्मार्टफोन चलते हैं, लेकिन फिर भी Oppo कंपनी को ध्यान देना है प्राइस पर। स्मार्टफोन का लुक बढ़िया बना है, डिस्प्ले क्वालिटी अच्छी है, कैमरा क्लैरिटी अच्छी है, प्रोसेसर भी आपको हम मान के चलते हैं ठीक ठाक दिया गया है, लेकिन प्राइस ग्यारह हज़ार रुपये से ऊपर का नहीं होना चाहिए था। एक तो ये फोर जी स्मार्टफोन है और फाइव जी होता तो तब हम मानते दोस्तों, तब तो तेरह हज़ार रुपये भी सही था। लेकिन पर्सनली मैं बताऊं तो तेरह हज़ार रुपये में मैं बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करूंगा कि आप इस स्मार्टफोन को परचेज कीजिए। बाकी तो अपनी अपनी पसंद है, आप हो सकता है Oppo के यूज़र हो, पहले से Oppo के स्मार्टफोन यूज़ करते हो, आपको फ़र्क नहीं पड़ता तेरह हज़ार का है पंद्रह हज़ार का है, तब आप परचेज कीजिए। लेकिन अगर आपने मेहनत करके इकट्ठे किए हैं पैसे एक अच्छा स्मार्टफोन परचेज करने के लिए, तो मैं बिल्कुल इसे परचेज करने के लिए तो आपको नहीं कहूँगा कि आप इसे परचेज कीजिए। ना ही आपको इसमें full H D plus display मिलती है, ना सुपर एमोलेड का सपोर्ट दिया गया है। काफ़ी सारी कमियां हैं दोस्तों, ऊपर से प्रोसेसर कितना डाउन दिया गया है। बाकी तो अपनी अपनी पसंद है दोस्तों। आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप सभी के जरूर कुछ ना कुछ काम आएगी, जिससे एक नया स्मार्टफोन परचेज करने में आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। ऐसी वीडियोस रेगुलर देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।